तो फ्रेंड्स, आज का ऑर्डर है एक birthday cake का और केक के लिए मुझे पिंक कलर दिया गया है और व्हाइट कलर दिया गया है। व्हाइट और पिंक को लेकर ही मुझे केक को डेकोरेट करना था। कस्टमर ने जैसा कहा कि पिंक और व्हाइट का इस्तेमाल करके आप केक बनाइए, तो मैंने कोशिश किया वैसे ही केक बनाने के लिए। और पूरा प्रोसेस देखिए इस birthday cake को कैसे बनाया, बहुत खूबसूरत तरीके से बनाया है। टर्न टेबल पर हम लोग रोज भी बनाना सीखेंगे और साथ ही गार्निशिंग बनाना सीखेंगे। जिन दोस्तों को नाम लिखने में दिक्कत होता है कि केक के ऊपर हम लोग नाम कैसे लिखेंगे, तो इस वीडियो में देखिए, सीखिए नाम कैसे लिखेंगे। तो वीडियो को पूरी देखिए दोस्तों और नाम लिखना सीखिए, केक के ऊपर कैसे नाम लिखा जाता है। अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।
तो सबसे पहले हमें बनाना है स्पॉन्ज। तो इसके लिए मैंने ले लिया है प्रेमिक्स 145 ग्राम चॉकलेट प्रेमिक्स। जो भी चॉकलेट प्रेमिक्स इस्तेमाल करते हैं ले सकते हैं। यहाँ मैंने प्रिस्टीन का ले लिया है। और अब हम लोग चलते हैं स्पॉन्ज बनाने। आधा किलो का केक लगभग बनेगा तो 145 ग्राम यहाँ मैंने प्रेमिक्स ले लिया है। और यहाँ पर हम लोग डाल रहे हैं एक छोटी चम्मच रिफाइंड ऑयल। अब रिफाइंड ऑयल डालने के बाद हम लोग इसमें पानी डालेंगे और बहुत हिसाब से आपको ये चीज़ आपको ध्यान रखना है कि पानी आपको बहुत ज़्यादा या बहुत कम भी नहीं डालना है। दोस्तों हाथों से अगर मिक्स करते हैं तो करिए, यहाँ मैं इलेक्ट्रिक हैंड मिक्सर इस्तेमाल करती हूँ। हाथों से वो जो विस्क किया जाता है उससे करने से क्या होता है, आपका थोड़ा मेहनत ज़्यादा लगता है और इससे है कि मेहनत कम लगता है और बहुत अच्छे से मिक्स भी कर देता है। और यहाँ पर कम से कम आपको ना तीन मिनट बहुत अच्छे से मिक्स करना चाहिए जब भी आप स्पॉन्ज बनाते हैं। और बैटर की कंसिस्टेंसी कुछ इस तरह की आपकी रहनी चाहिए, इसीलिए मैंने पानी का माप आपको नहीं बताया, आप देख के अंदाज़ा लगाइए और इसी हिसाब से बनाइए अपना केक का बैटर। इससे आपका केक का बैटर स्पॉन्जी बनेगा, साथ ही जाली भी अच्छी आएगी। यहाँ पर मैं कन्वेक्शन मोड में इसको बेक करूँगी माइक्रोवेव ओवन में 160 डिग्री सेल्सियस पे 35 मिनट के लिए। तो कन्वेक्शन मोड में कैसे बेकिंग किया जाता है, कैसे प्रीहीट किया जाता है, इसकी पूरी डिटेल जानकारी मैंने चैनल पर दी है और ये वाली वीडियो जाकर के देख लीजिए दोस्तों, बहुत ही आपको हेल्प मिलेगी। यहाँ पर देखिए स्पॉन्ज हमारा बन के तैयार है और देखिए कितना सुंदर शेप में हमारा स्पॉन्ज फूला है। और यहाँ पर हम लोग तीन लेयर इस स्पॉन्ज का कट कर रहे हैं। देख सकते हैं जाली बहुत ही अच्छी आई है हमारे स्पॉन्ज में। तो फ्रेंड्स और भी डिटेल में आपको सीखना है स्पॉन्ज कैसे बनाया जाता है तो चैनल पर उसकी वीडियो है और बहुत तरह के प्रोडक्ट को इस्तेमाल करके अलग-अलग प्रोडक्ट के साथ मैंने बताया है स्पॉन्ज बनाना, जाकर ज़रूर देखिए। और यहाँ हम लोग लगा रहे हैं व्हिप क्रीम बोर्ड के ऊपर और उसके बाद अपना फर्स्ट वाला लेयर यहाँ रख रहे हैं। तो यहाँ पर हमने रख दिया फर्स्ट वाला लेयर और ये chocolate cake जो बनने जा रहा है पूरा हमें इसमें चोको चिप वगैरह सब ऐड करना है। और यहाँ पर जो कस्टमर है वो पहली बार मुझसे बनवा रहे हैं, ये पहले मुझसे नहीं बनवाए थे।
तो मैं कोशिश कर रही हूँ कि अच्छे से अच्छा बना के दूँ ताकि उनको पसंद आए तो नेक्स्ट ऑर्डर भी मुझे मिले। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए शुगर सिरप को डालने के बाद हम लोग यहाँ क्रीम डाल रहे हैं। अभी मुझे बहुत कमेंट मिल रहे हैं कि व्हिप क्रीम बनाने में बहुत परेशानी हो रही है। तो दोस्तों व्हिप क्रीम की वीडियो तो ऐसे मेरे चैनल पर है, डिटेल में मैंने बताया है कि व्हिप क्रीम कैसे बनता है और कैसे हमें पूरा प्रोसेस मैंने बतलाया है। लेकिन देखिए अभी जैसे गर्मी का सीज़न शुरू हो रहा है और यहाँ पे तो इतनी भयंकर गर्मी पड़ती है हमारे यहाँ कि मत पूछिए। गर्मियों में क्या होता है कि क्रीम आपकी बनने के बाद मेल्ट होने लगेगी, गर्मी को सहन नहीं कर पाती है। तो फ्रेंड्स इसके लिए अगर आपके पास एसी रूम है तब तो बहुत अच्छा है, अगर नहीं है तो आप क्या करिए कि नीचे कोई आइस क्यूब वाला बोल को ज़रूर रखिए। अपने व्हिप क्रीम जिस बोल में आपको बनाना है उस बोल के ठीक नीचे आप एक आइस का बोल रखिए, जिससे कि आपका क्रीम ठंडा रहेगा। और क्रीम उसी के ऊपर व्हिप भी करिए अप, अपना बोल रख करके, और उसी पर आप रखिए, काम भी करिए। और इस तरह से आपको गर्मी में आसान होगा क्रीम बनाना। फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमने डाला है चॉकलेट गनाश, morde chocolate को ही इस्तेमाल करके मैंने डाला है और यहाँ चोको चिप भी छिड़क दे रही हूँ। तो यही रह रहा है हमारा लेयरिंग में, देखिए चोको चिप और चॉकलेट गनाश और ये रह रहा है हमारा यहाँ पे क्रीम। और जहाँ तक चॉकलेट गनाश बनाने की बात है तो बहुत सारे दोस्त ऐसे भी हैं जिनको दिक्कत हो रहा है चॉकलेट गनाश भी बनाने में, और उनका कहना है कि हम दूध के साथ बनाते हैं तो हमारा चॉकलेट गनाश जो है दाना दाना रह जाता है। तो ऐसा मेरे साथ बिल्कुल भी नहीं होता है, कभी नहीं हुआ मेरे साथ ऐसा कि चॉकलेट गनाश बनाने के टाइम पर दूध के साथ जब मैंने उसको बनाया तो दाना दाना रह गया, ऐसा तो नहीं हुआ। हाँ, मेल्ट करते समय कभी-कभी हुआ है, लेकिन गनाश बनाते समय जो कि क्रीम या दूध के साथ बनता है ऐसा नहीं हुआ है मेरे साथ। तो अगर आपके साथ ऐसा प्रॉब्लम हो रहा है तो एक तो आपका चॉकलेट में हवा बहुत जल्दी लग जाता है, वाइट वाला का तो प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा रहता है, वाइट चॉकलेट कंपाउंड का, ब्लैक का थोड़ा कम रहता है, लेकिन उसमें भी हवा लगने से वो भी दाना दाना होता है। तो एक तो आप हवा से बचाइए ज़्यादा, उसको बंद करके बहुत अच्छे से एयर टाइट कंटेनर में या पॉलीथीन में रखते हैं, बहुत अच्छे से आपको रखना है। दूसरी बात कि अगर आपका फिर भी दाना दाना आता है, ठीक है, गनाश बनाने के टाइम पे, तो आप एक काम कर सकते हैं, आप उसको छन्नी में छान लीजिएगा, तो जिसके साथ ऐसा होता है उनको आराम हो जाएगा। लेकिन मेरे साथ तो आज तक नहीं हुआ, ये नहीं हुआ है मेरे साथ। तो आप क्या करिए कि दूध को आप जैसे चूल्हे पे चढ़ाते हैं उसी में चॉप किया हुआ चॉकलेट डाल दीजिए और बिल्कुल लो फ्लेम में रखिए और धीमे धीमे उसको मेल्ट होने, लेकिन चलाते रहिएगा ज़रूर। और मेल्ट होने हो जाए उसके बाद आप उसको चलाते हुए बंद कर लीजिए, या दूध अच्छे से जब गर्म हो गया है तो आपको और पकाना भी नहीं है, उसको बंद कर लीजिए और बाद में घुमाते रहिए, वो मेल्ट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स इस तरह से आप चॉकलेट को गनाश, चॉकलेट गनाश को बनाइए। यहाँ पर देखिए हमने क्रम कोट कर दिया है। क्रम कोट करने के लिए क्रम्स को बहुत अच्छे से दबाते हुए हम लोग क्रम कोट करेंगे ताकि फाइनल आइसिंग में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। यहाँ पर देखिए पिंक कलर की क्रीम को बना लिया है। यहाँ बेबी पिंक कलर का इस्तेमाल किया है मैंने।
क्योंकि हमारे कस्टमर का कहना था कि भाई पिंक में और वाइट में होना चाहिए केक। तो यहाँ बिल्कुल लाइट पिंक कलर मैंने बनाया है और पाइपिंग बैग से ही पूरे में हम लोग इसको अप्लाई कर रहे हैं। ये देखिए हो गया ऊपर तक। अब इसको हम लोग पैलेट पैलेट नाइफ से कर लेते हैं स्मूथ। तो चैनल से जुड़े रहिए और केक को ना बनाना मत छोड़िए, बनाते रहिए, भले छोटे छोटे साइज़ में ही बनाइए, लेकिन बनाइए ज़रूर। इससे क्या होगा कि आपका हाथ साफ़ होता चला जाएगा। साथ ही व्हिप क्रीम बनाने से रिलेटेड बहुत सी प्रॉब्लम भी सॉल्व होती चली जाएगी आपकी। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए अभी गर्मी जब बढ़ने वाली है तो आपको व्हिप क्रीम में थोड़ा प्रॉब्लम होगा, इसलिए आप जैसे मैंने बोला उस चीज़ को फॉलो करिए। और एसी रूम अगर आपके पास है तब तो भाई कोई दिक्कत ही नहीं है। और हाँ, कांच का बोल इस्तेमाल किया करिए गर्मियों के दिन में, अगर एसी रूम में काम नहीं कर रहे हैं तो कांच के बोल में ही आप अपना क्रीम बनाइए। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए मैंने वेब डिज़ाइन देने के लिए एक छोटा पैलेट नाइफ चुना है और ये पहला मेरा वेब डिज़ाइन है। मैं इससे पहले मैंने वेब डिज़ाइन को नहीं बनाया था। देखिए अभी बहुत अच्छा तो मैं नहीं कह सकती हूँ कि ये बन गया, लेकिन फ़िलहाल ठीक ठाक हमारा लग रहा है। तो इस तरह से वेब डिज़ाइन कर लेने के बाद नेक्स्ट वीडियो अगली बार फिर लाऊंगी और फिर और इससे अच्छी तरीके से <laughs> बनाएंगे हम लोग। ये हो गया है और अब हम लोग इसमें ड्रिपिंग करेंगे। पूरे में बीच में नहीं डाल रहे हैं, बस साइड से डालते हुए ड्रिपिंग कर देंगे। और ये है हमारे पास चॉकलेट ग्लेज। अगर आपके पास चॉकलेट ग्लेज नहीं है तो आप यहाँ पर न्यूट्रल जेल में ही ब्लैक कलर मिक्स करके इस तरह का ग्लेज बना के तैयार कर लीजिए। और इसी के साथ हम लोग यहाँ ड्रिपिंग भी करेंगे। कुछ इस तरह से बहुत ही सुंदर लगेगा। हल्का ड्रिपिंग कर रहे हैं, बहुत लंबा लंबा नहीं हम लोग इसको गिराए हैं। और फ्रेंड्स यही वाला ग्लेज है साइड में देखिए। और यहाँ पर देखिए हम लोग जो है यहाँ बोर्ड में भी थोड़ा क्रीम लगा दे रहे हैं, जिससे कि सुंदर दिखलाई पड़ेगा। और अभी ज़्यादातर केक ऐसे बनाया जाता है। देखिए चलिए इसको हम लोग फ्रीज में रख देते हैं। हमारा ये तो अभी तैयार हो चुका है। और ये है हमारे पास वाइट चॉकलेट कंपाउंड। तो नंबर आप आपने सामने में देख सकते हैं, इसके लिखा हुआ है। और इसी से मैं आज बनाने जा रही हूँ अपना चॉकलेट गार्निशिंग जो हम लोग केक में यूज़ करेंगे। वाइट चॉकलेट कंपाउंड को तो कुछ ज़्यादा ही मतलब कि देख रेख का ज़रूरत होता है, इसीलिए इसको बिल्कुल आप एयर टाइट कंटेनर में रखिए, बिल्कुल हवा मत लगने दीजिएगा इसमें। तो आधा किलो मुझे मिल गया है वन नाइन्टी रुपीज़ में ये चॉकलेट। इसको मैं माइक्रोवेव में मेल्ट कर रही हूँ। अगर आपके पास माइक्रोवेव नहीं है तो आप डबल बॉयलर का यूज़ करिए और डबल बॉयलर मेथड से आप अपना चॉकलेट को कर लीजिए मेल्ट। डिटेल में एक वीडियो मैंने बनाया है कि चॉकलेट को माइक्रोवेव में मेल्ट करने के लिए कितना टाइम देना चाहिए, कैसे कैसे करना चाहिए और गार्निशिंग भी बनाना बतलाया है उससे। ये वाली वीडियो जाकर देख लीजिए फ्रेंड्स, आपको बहुत हेल्प होगी। चॉकलेट यहाँ हमारा मेल्ट हो गया है और हम लोग इसमें कलर यूज़ करेंगे। तो कलर मैं यहाँ ब्लू कलर यूज़ करूँगी और ये है मेरे पास candy colours. Candy colour use किया जाता है हमारे चॉकलेट गार्निशिंग को बनाने के लिए। वाटर बेस्ड या जेल कलर हम लोग यहाँ यूज़ नहीं करते हैं, ये ऑयल बेस्ड कलर होता है।
जो कि हमारे गार्निशिंग को बनाने में हेल्प करता है और जो चॉकलेट होगा वो आपका फटा फटा सा नहीं होगा, इसको डालने से स्मूथ टेक्सचर के साथ आपका गार्निशिंग तैयार हो जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर कुछ ड्रॉप्स हम लोग डालेंगे जितना हमें ज़रूरत लगेगा और मिक्स करके हम लोग सिलिकॉन वाले मोल्ड में ही बनाएंगे अपनी गार्निशिंग को। तो यहाँ पर सिलिकॉन मोल्ड को हम लोग पूरा इसमें जहाँ जहाँ जगह भर दिए और इसी डिज़ाइन का हमारा बन जाएगा। अगर जाड़े का दिन है, थोड़ा जाड़ा पड़ रहा है तो साइड रख दीजिए, सेट हो जाएगा, वरना फ्रिज में रखिए। यहाँ पर हमारे पास देखिए क्रीम बची हुई है और इस, इसको हम लोग अभी, जैसे मैंने बोला कि रोज़ बनाएंगे हम लोग टर्न टेबल के ऊपर। जो नोज़ल मैंने लिया है उसका नंबर है 127 नंबर और ये जो है रोज़ बनाने वाला ही नोज़ल है। तो देखिए टर्न टेबल को कुछ इस तरह से हमें घुमाना है और इस तरह से थोड़ा सा ऊपर तक हमने कर दिया। तो फ्रेंड्स यहाँ आपको देखना है और सीखना है, देखिए किस तरह से मैं बना रही हूँ। टर्न टेबल को हम लोग घुमाते जा रहे हैं एक तरफ और इस तरह से रोज़ की पत्तियों को बनाते जा रहे हैं। अब यहाँ पर नीचे में एक बार बस सीधा हम लोग खींच देंगे और ये हमारा रोज़ बन गया एक। इसको अभी हम लोग यहाँ पर रख देते हैं बोर्ड में और अभी हम लोग बनाने जा रहे हैं एक दूसरा भी। तो ये चीज़ आप करते करते आपसे भी हो जाएगा। कुछ इस तरह से देखिए पत्तियों को बनाते जा रहे हैं और टर्न टेबल को एक तरफ से घुमाते भी जा रहे हैं और ऐसे पूरे में कर दिया, हो गया दूसरा भी एक हमारा। अब यहाँ पर हम लोग ले रहे हैं ये फुसफुस कलर भी बोला जाता है और ये होता है ड्राई कलर और इसको हम लोग थोड़ा सा यहाँ पर रोज़ में डाल देंगे जिससे कि हमारा जो रोज़ है रेड कलर में थोड़ा सा नज़र आने लगेगा। इससे आपका कलर भी कम लगता है और बहुत इजीली आप कलर भी कर सकते हैं अपने फ्लावर्स को। तो यहाँ जेल फूड कलर इस्तेमाल किया था बेक हेवन का क्रीम में और फुसफुस कलर कलर मिस्ट का इस्तेमाल किया था थोड़ा सा डार्क शेड करने के लिए। देखिए यहाँ पर हमने एक बोर्ड में रख लिया इसको। थोड़ा सा हम लोग यहाँ क्रीम लगा रहे हैं ताकि हमारा रोज़ जो है बहुत अच्छे से यहाँ सेट हो जाए। कैंची की मदद से उठाएंगे और पैलेट नाइफ से सपोर्ट देते हुए बाहर खींच लेंगे। देखिए हमारा रोज़ यहाँ लग चुका है। अब यहाँ we cut में किया हुआ है हमारे पाइपिंग बैग में। पत्तियों को मोटा मोटा बनाने के लिए थोड़ा सा चौड़ा कट लगाइएगा और इस तरह से दबाते हुए बस हम लोग पत्तियों को बना ले रहे हैं और यहाँ वहाँ थोड़ी पत्तियाँ बन जाने के बाद बहुत ही सुंदर लग रहा है ये। तो फ्रेंड्स ये हो चुका है और अब हम लोग यहाँ सिल्वर वाला डस्ट वाला स्प्रे कर दे रहे हैं इस तरह से, जिससे कि हमारे रोज़ में बहुत सुंदर शाइन आ जाएगा और साथ ही जहाँ जहाँ व्हिप क्रीम है वहाँ वहाँ हम लोग कर दे रहे हैं इस तरह से। अब एक वन एम नोज़ल को लेकर के हम लोग इस तरह से डिज़ाइन कर रहे हैं। देखिए क्योंकि उन्होंने पिंक और वाइट में कहा है इसलिए मैं यहाँ वाइट कलर का भी काम कर रही हूँ।
और हम लोग इसी से ना बॉर्डर भी कर देंगे, कुछ भी दिक्कत नहीं है, बस ऐसे दबाना उठाना है और बॉर्डर आपका हो जाएगा। इस तरह से बॉर्डर को भी कंप्लीट कर लेंगे। अब यहाँ पर जो ग्लेज हम लोग इस्तेमाल करने जा रहे हैं लिखने के लिए, वो न्यू जेल, यही वाला मैंने ड्रिपिंग में भी यूज़ किया है, यही चॉकलेट ग्लेज को। देखिए कुछ इस तरह का दिखलाई पड़ता है। और ये चॉकलेट ग्लेज मेरे पास था, इसीलिए मैंने न्यूट्रल जेल वगैरह यूज़ नहीं किया। यहाँ पर ब्लैक कलर का जेल जब मेरे पास अवेलेबल है तो मैं क्यों न्यूट्रल जेल यहाँ इस्तेमाल करूँ। लेकिन अगर आपके पास ये वाला जेल नहीं है तब आप न्यूट्रल जेल ज़रूर इस्तेमाल कर सकते हैं। न्यूट्रल जेल में ब्लैक कलर मिला लीजिए, आपकी इच्छा हो तो आप रेड कलर मिला लीजिए, जिस कलर में भी आपको नाम लिखने की इच्छा है आप यहाँ मिला सकते हैं। और ये यहाँ पे जो नाम लिखना था, सोहेल नाम लिखना था बच्चे का, तो इससे मैंने पहले एक बार लिखा, मुझे पतला लग रहा था तो इसलिए एक बार और चला दिया। तो जिस हिसाब से आप कट करिएगा उसी हिसाब से आपका यहाँ जेल निकलेगा। पानी बिल्कुल भी नहीं मिलाया है जेल में। पाइपिंग बैग में छोटा सा कट लगाया था मैंने। और देखिए यहाँ पर एक छोटा सा फेस बना दे रहे हैं, देखिए बस मूड बनाया और आंखों को बना दिया। यही वाला जेल इस्तेमाल करके मैंने लिखा है। और जैसे कि मैंने बोला कि अगर ये वाला जेल आपके पास नहीं है तो अब अगर आपको ब्लैक कलर बनाने का इच्छा है, ब्लैक कलर से लिखना है तो, और ये जेल नहीं है आपके पास, तो आप ये न्यूट्रल जेल इस्तेमाल कर लीजिएगा। न्यूट्रल जेल बिल्कुल ट्रांसपेरेंट होता है, कुछ भी कलर इसमें नहीं होता है। आप अपने से जो मर्जी कलर मिक्स करिए, रेड रेड कलर से लिखना चाह रहे हैं, येलो कलर से लिखना चाह रहे हैं, सब इसमें मिला लीजिए जो भी कलर आपको मिलाना है। और एक बात का ध्यान रखिएगा कि पानी मत मिलाइएगा, नाम लिखते समय पानी नहीं मिलाइएगा। यहाँ हमारा गार्निशिंग भी रेडी हो चुका था जो हमने बनाया था। इस पर हमने सिल्वर डस्ट किया और कुछ इस तरह से इसको हमने फिक्स फिक्स कर दिया, जिससे कि बहुत सुंदर नज़र आने लगा। अब ये रहा हमारे पास सिल्वर कलर का शुगर बॉल्स, इसको हम लोग डाल देंगे तो खूबसूरती और बढ़ जाएगी। साइड में भी थोड़ा सा छिड़क देंगे और इस तरह से हो जाएगा हमारा ये Chocolate Cake रेडी। और देख सकते हैं जैसा कस्टमर ने बोला था वाइट और पिंक में, तो वाइट और पिंक में हमने बनाया और बहुत सुंदर ब्राइट कलर नज़र आ रहा है। नाम भी लिखना आपने सीखा फ्रेंड्स। अगर कोई भी आपके सवाल हैं आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। इसको मैंने साढ़े तीन सौ रुपये में दिया कस्टमर को और बहुत ही पसंद आया। देखिए अब नेक्स्ट ऑर्डर अगर उनको इच्छा होगा तो ज़रूर देंगे। तो फ्रेंड्स कोई भी सवाल है कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिए। और हाँ, जो भी दोस्त मेरे नए हैं वो ज़रूर मेरे साथ जुड़ जाइए। मेरे चैनल पर मिलती है आपको केक से रिलेटेड सारी जानकारी। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिर से, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Thank you, bye bye.